नापुर शहर के 54 महापोर के तौर पर दयाशंकर तिवारी इन्होंने आज अपना पदभार समाला महानगर पारी का प्रांगन में पदगरहन समारंब आयोजित किया गया था जहां उन्होंने अपने जीवन के कुछ अनुबहुत साज़ा किये आये जानते हैं क्या का नए महापोर दयाशंकर तिवारी ने सोनने जैनती थी और उसी का सोभाग है कि अभी जब मैं महापोर बना तो यह आजादी की हीरक जैनती वर्ष में मुझे महापोर बनने का सोभाग मिला है मैं विश्वास दिलाता हूं कि जिन पलिदानी यहों इस भारत की इस्वतनततां के लिए जो सकने देखे होगी और इस झोटी सी सस्था से स्वाय तसहासी संस्था से जो अच्छै काम की अवीक आपक्षाप्षा की होगी वह अपक्षा पूर्ण करने के लिए उन्हें इस हीरक बहुत सउमें आदरांजली अर्पित करने के रूप में मैं वर्ष भर काम करते रहोगा यही विश्वास मैं दिलाता हूँ मेरा भगवान मेरी मा है मेरा पिता मेरी मा है मेरी दुनिया मेरी मा है कारण उस मा ने जब मैं नवी क्लास में पढ़ता था और मेरे पिता का देहान्त हो गया करक रोग से देहान्त हुआ और 78 के उस कारेकाल में एक मध्धमवरगी परिवार को अगर इलाज के लिए धाई से 3 लाख रुपे खर्च करना पड़े तो आर्थिक इस्तिती परिवार के क्या रही होगी आप कलपना कीजिए उस वातावरण से मेरी मा ने मुझे बढ़ा किया है और आज में जो कुछ हो मैं आपको बड़ी कृतबनेता के साथ कहना चाहता हूँ कि जब मेरे पिता का देहान्त हुआ तो मेरा सबसे छोटा भाई दूसरी क्लास में बढ़ता था बहन पाचवी क्लास में पड़ती थे परिवार का संचालन परिवार का नियोजन परिवार का धनारजन और उनके अन्न के विवस्ता सब मुझे करना है मेरी जिम्मेदारी थे लेकिन मेरी मा मेरे साथ थे और मेरी मा के मेरे साथ के कारण मैं उन सारी बाधाओं को पूर करते हुए परिवार का ठीक से संचालन करते हुए आज मेरे मा का आशिरवाद है कि मैं इस नाकपुर शहर के महापवर के पदपर बेठा हूँ और मेरा सौभाग यह है कि मेरी माता ने अपने दिनना होना और इसकी उम्र में अपनी आखों से उस नजारे को देखा मैं इस वर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मेरी मा को इश्वर और दिरगायू दे मेरे हाच से अच्छे होते ही काम को भी मेरी माँ देख सक का में अगर सब अभी बोल दूँगा तो तीन वजमी अगर अभी आपकर सब क्रपया क्रपया चमा कीजिए मेरा नाम धया है पिर भी में चमा मांग रहा हूँ करपया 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 दिन बजयां पिरसे बजयांगे